Hello everyone, welcome to Capital Corner. मैं हूं आपका होस्ट मंसूर कुरैशी। नाजरीन, आज के हमारे प्रोग्राम करियर गाइडेंस में हमने दावत दी है अरशद राजपर साहब को, जो ना सिर्फ हमारे अच्छे कम्युनिटी लीडर हैं बल्कि एक टॉप नॉच क्लाउड आर्किटेक्ट भी हैं और उनके साथ साथ अपना IT का बिजनेस भी करते हैं। आज के प्रोग्राम में ना सिर्फ हम उनके एक्सपीरियंस और करियर के मुतल्लिक बात करेंगे बल्कि उनसे उनके प्रोफेशन के बारे में भी तफसील से गुफ्तगू करेंगे और उनसे ये जानने की कोशिश करेंगे कि क्लाउड आर्किटेक्ट प्रोफेशन की मार्केट में क्या डिमांड है, क्लाउड आर्किटेक्ट प्रोफेशनल बनने के लिए कौन कौन सी रिसोर्सेज अवेलेबल हैं, कौन कौन से कोर्सेज, ट्रेनिंग, सर्टिफिकेशंस या डिग्री की ज़रूरत होती है, क्या ये तमाम कोर्सेज और ट्रेनिंग ऑनलाइन इजीली अवेलेबल हैं, क्या फ्रेश ग्रेजुएट्स को इस फील्ड में आसानी से जॉब मिल सकती है, क्या बगैर एक्सपीरियंस और कंप्यूटर नॉलेज के हम इस प्रोफेशन में आ सकते हैं, और इस वक्त America के टॉप 20 प्रोफेशंस कौन से हैं। तो चलिए इन बातों का जवाब जानने के लिए हम बात करते हैं हमारे मेहमान अरशद राजपर साहब के साथ। Welcome to the career guidance show. How are you sir?
I'm good. Pleasure to be here. बहुत बहुत शुक्रिया।
Alright Arshad साहब, आप बताइए कि आप क्या करते हैं, क्या आपका प्रोफेशन है और आप इस क्लाउड आर्किटेक्ट या IT profession में कैसे एंटर हुए?
देखें जी, मैं जो हूँ, मैं एक क्लाउड आर्किटेक्ट हूँ और साथ में अपना एक कंसल्टेंसी बिजनेस भी चलाता हूँ। और मेरा जो क्लाउड के अंदर एंटर होने की वजूहात हैं वो बहुत मुख्तलिफ सी हैं, क्योंकि मैं जब यहाँ America में आया था तो मैं I think 18-19 years old, I was about 18-19 years old। तो मैंने मेरी जो डिग्री है वो तो इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग की है, उसका IT से हाँ थोड़ा बहुत ताल्लुक तो है, मगर बिल्कुल IT की डिग्री नहीं है अगर आप देखें तो। तो जब मैं ग्रेजुएट हुआ तो मेरे पास ऑप्शंस बड़े कम थे, क्योंकि मैं एक स्टूडेंट वीज़ा पे आया था। तो जब आप स्टूडेंट वीज़ा पे आते हैं तो आपके पास ऑप्शंस थोड़े से लिमिटेड होते हैं, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक्स में घुसने के लिए मुझे या तो ग्रीन कार्ड की ज़रूरत थी या तो फिर सिटीज़नशिप की ज़रूरत थी। F1 के फ़ौरन बाद आप जब उस पे अपना वर्क ऑथराइजेशन पे जाते हो तो काफ़ी टाइम लग जाता। तो मेरे पास अपॉर्चुनिटीज़ बहुत लिमिटेड थी। तो इसमें क्या था कि मुझे एक ऐसा करियर पिक करना था जिसमें मेरा H1 आराम से हो जाए। तो फिर मैंने IT का करियर पिक किया, तो उसमें फिर मुझे स्पॉन्सरशिप मिल गई और फिर मैं जो है ना उसमें आसानी से I basically got in little bit easier। ठीक है जी। तो सबसे पहले तो I think कि हमें समझना पड़ेगा कि करियर जो है वो उसको कैसे पिक किया जाता है।
ठीक है, करियर पिक करना बहुत ही, I would say it's a really really complicated task। अब आप सोच रहे होंगे कि भाई ये करियर पिक करना तो एक आसान सी चीज़ है, आप बात कर रहे हो कि भाई ये मुश्किल क्यों है? मुश्किल इस वजह से है कि अगर आप सोचें कि आप 22-23 साल के होते हो और आप ग्रेजुएट होने वाले होते हो, राइट? तो जब आप ग्रेजुएट होने वाले होते हो तो आप सोच रहे होते हो कि भाई मैं अब क्या करूं, डिग्री तो मेरे पास आ गई है, क्योंकि basically degree is a ticket to ride। वो आपको एक एंट्री प्रोवाइड करती है, आपको वो कोई ऐसी कोई स्किल नहीं दे पाती जिससे आप जो है ना अपने करियर को टेक ऑफ कर सको। हाँ, आप जब रेज्यूमे भेजना शुरू करते हो तो लोग एक basically it's like a I mean it's just a punch in a punch hole, right, on a checklist कि भाई मेरे पास डिग्री आ गई, अब मैं क्वालिफाई हो चुका हूँ किसी न किसी व्हाइट कॉलर जॉब अप्लाई करने के लिए, राइट? उससे ज्यादा डिग्री कुछ भी नहीं है। उसके बाद फिर आपको सोचना पड़ता है कि अब मैं जो है ना वो कहाँ पे अप्लाई करना शुरू करूँ। तो it's a long process. So what I am trying to say here कि it's a very very complicated process। मेरे as far as I am concerned, तो मेरे लिए IT में घुसना it was my requirement, my need, तो इस वजह से मैं IT में आया।
लेकिन सही है, बहुत आपने अच्छी बात की। और ये नाज़रीन हमारे इंटरनेशनल स्टूडेंट्स के लिए भी ये इन्होंने जो बातें कही हैं बहुत अहम है। इनका कहना था अरशद साहब का कि जब भी वो यहाँ पर आए तो उनको ऐसी टेक्नोलॉजी की ज़रूरत थी जिस पे H1 आसानी से स्पॉन्सर हो चुके हैं, ग्रीन कार्ड आसानी से मिल सके। तो हमारे ऐसे इंटरनेशनल स्टूडेंट जो यहाँ पर आते हैं और कोई जर्नलिज्म में कर रहा होता है और कोई सोशियोलॉजी में बैचलर्स कर रहा होता है, कोई मैकेनिकल इंजीनियर बनने की कोशिश कर रहा होता है, बहुत अच्छे कोर्सेज हैं। लेकिन उन सारे कोर्सेज जो होते हैं IT के अलावा जो स्टेम में कोर्सेज नहीं आते हैं उनकी America में जो डिमांड है वो बहुत इसलिए कम है क्योंकि उसके लिए आपको H1 या वर्क वीज़ा लेने में बहुत मुश्किलात हो जाती हैं। तो अरशद साहब बहुत बहुत खूब कहा आपने, बहुत अच्छे पॉइंट्स आपने कहे। आप ये बताइए कि आपका जो क्लाउड का जो आपका प्रोफेशन है उसकी मार्केट में क्या डिमांड्स हैं, क्या ये टॉप 20 प्रोफेशंस में आता है?
मैं तो कहूँगा कि ये टॉप 5 में आता है। उसकी रीज़न मैं आपको बताता हूँ। क्लाउड एक ऐसी चीज़ है कि आप ये समझ लें कि हर चीज़ जो है ना वो आपको ईज़िली अवेलेबल हो जाती है। बेसिकली ये जो है ना क्लाउड जो है ना वो एक basic program, I mean problem जो सॉल्व करता है क्लाउड, कि आपको एक्सेसिबिलिटी मिल जाती है, आपको चीज़ के अंदर एक्सेस राइट अवे मिल जाती है। पहले क्या होता था कि चीज़ें जो है ना वो मुश्किल से जो है ना आपको एक्सेस करने में आपको प्रॉब्लम आती थी। क्लाउड ने ये एक मसला तो क्लाउड ने ये हल किया कि भाई आप जो है ना चीज़ों को आसानी से एक्सेस कर सकते हो। अगर आप इसको टेक अ स्टेप बैक, आप इसको सोचना शुरू करें कि भाई हमें किन-किन चीज़ों की ज़रूरत है लाइफ़ के अंदर, ठीक है?
हम्म
आपको अगर यहाँ America में आपको जो है ना वो जॉब पे जाना है तो आपको गाड़ी की ज़रूरत है, ठीक है?
हम्म
और उसके बाद फिर आपको लैपटॉप की ज़रूरत है, ठीक है? उसके बाद फिर जो है ना आपने बच्चों को स्कूल भेजना है, उनको भी इक्विपमेंट की ज़रूरत है। और यहाँ तक कि आप सोच लें कि इवन गाड़ियाँ भी जो है ना वो क्लाउड के अंदर मॉनिटर होना शुरू हो चुकी हैं। जैसे आपने टेस्ला का नाम सुना है, उसके अंदर अपडेट्स आती हैं, ठीक है? लाइव अपडेट्स आती हैं, जैसे आपके फ़ोन के अंदर अपडेट्स आती हैं, राइट? तो आप अपडेट पे क्लिक करते हो, वो फिर कोई वल्नरेबिलिटी फिक्स करते हैं, कोई ग्लिच ऐसा आ जाता है, स्टीयरिंग व्हील सही काम नहीं कर रहा, आपके ब्रेक्स जो है ना वो सही ऑप्टिमाइज़ नहीं हुए हुए, तो वो सारी चीज़ें जो है ना वो लोग रिमोटली क्लाउड के अंदर उनको जो है ना वो कंट्रोल कर लेते हैं।
हम्म
तो क्लाउड एक ऐसी फील्ड है कि उसको आप खाली कंप्यूटर का यूज़ केस ना सोचें कि भाई मेरे पास कंप्यूटर आ गया और हमने कोई जो है ना वो 15-20 कंप्यूटर उसके अंदर कनेक्ट कर दिए तो वो क्लाउड बन गया, ठीक है? क्लाउड की जो एप्लीकेशंस हैं अभी भी जो है ना वो अभी भी बहुत सारी एप्लीकेशंस क्लाउड के अंदर डेवलप हो रही हैं। और क्लाउड जो है ना I think 2007 2008 में जो है ना वो जो मेन कॉन्सेप्ट अमेज़न ने रिलीज़ किया था AWS का कि भाई जो है ना वो एक क्लाउड भी कोई एक चीज़ है। और जब 2008 में वो लॉन्च हुआ तो लोगों के जो है ना वो I would say कि रोंगटे खड़े हो गए कि भाई ये क्या चीज़ है, राइट?
हम्म।
ये क्या नई चीज़ आ गई है। तो फिर जब लोगों ने इसको समझना शुरू किया, लोगों को इसकी एप्लीकेशन समझना शुरू हुई, तो फिर जो है ना ये एक ऐसी फील्ड बन चुकी है कि इसने आपके IT infrastructure को कैप्चर कर लिया है कि अगर आपको कंप्यूटर, आपको किसी किसी कंपनी को आपको जो है ना वो बंदे फ़ौरन हायर करने हैं, ठीक है?
सही।
और उनको आपने जो है ना वो 100 thousands of different kind of work stations उनके लिए आपने स्पिन अप करनी है, तो वो क्लाउड आपको वो एक आपका वो प्रॉब्लम सॉल्व करता है मिनटों में। पहले क्या होता था कि आप जो है ना रिक्वेस्ट पुट करते थे और कोई एक इंजीनियर बैठा हुआ होता था, वो नई जो है ना वो कंप्यूटर्स री इमेज करता रहता था।
हम्म।
फिर जो है ना आपके अगर 10 एम्प्लॉय हायर हुए हैं तो 2-3 हफ्ते लग जाते थे उनको खाली एक वर्क स्टेशन देने में। अब क्या होता है कि आपको 5 मिनट में उसका वो सेशन खड़ा हो जाता है, आप लॉग इन हो जाते हो और आपको जो है ना वो वर्क स्टेशन मिल जाती है, आप अपना काम करना शुरू कर देते हो। तो क्लाउड की बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं, अभी भी क्लाउड इवॉल्व हो रहा है।
सही। सही। तो अरशद भाई, आपसे जो सिंपल सवाल है हमारे नाजरीन के लिए जो इतने टेक्निकल नहीं है, तो सबसे पहले तो ये बताइएगा कि सिंपल अल्फाजों में कि ये क्लाउड जो है, हमने मतलब सुना हुआ है क्लाउड तो आसमान पर भी होते हैं, तो ये जो क्लाउड एप्लीकेशंस हैं ये होती क्या हैं, थोड़ा सा ये इजीली डिफाइन कीजिएगा।
जी। जी हाँ।
और दूसरा ये बताइएगा कि इस कोर्स को या अगर किसी को क्लाउड प्रोफेशनल बनना है तो कौन सी रिसोर्सेज, कौन से कोर्सेज, ट्रेनिंग्स या सर्टिफिकेशंस की जरूरत होती है?
ठीक है, सबसे पहले तो जो है ना वो क्लाउड का मैं आपको एक मरतबा और इंट्रोडक्शन दूँगा और क्लाउड की एप्लीकेशंस का इंट्रोडक्शन देना चाहूँगा। तो बेसिकली ये एक ऐसी चीज़ है कि क्लाउड जो है वो आप जैसे मैं जो है ना वो मिसाल ढूंढ रहा हूँ कि आपको आसानी से चीज़ें एक्सेस करने के लिए अगर सॉल्यूशन चाहिए तो वो आप उसको जो है ना उस चीज़ को आपको होस्ट करना पड़ता है।
हम्म
आप उसको अगर होस्ट करेंगे, आप let's see आपने अपने कंप्यूटर के ऊपर एप्लीकेशन होस्ट की, ठीक है? और एक्सेस आपको देनी है 10 बंदों को, तो आप अपने कंप्यूटर के अंदर जो है ना काफ़ी सारी चीज़ें उसको ओपन करोगे ताकि सारे काफ़ी सारे लोग आके उसको एक्सेस करें, ठीक है?
हम्म
तो उसको करना थोड़ा-सा मुश्किल हो जाएगा और टाइम भी काफ़ी लग जाएगा। अगर वही चीज़ अगर आप क्लाउड के अंदर होस्ट कर दो तो आपको जो है ना वो लोगों को एक्सेस देने में बहुत आसानी हो जाती है।
हम्म
और उसके बाद अगर आपने जो है ना वो लोगों को हज़ारों लोगों को एक्सेस देनी है तो वो आप मिनटों में कर सकते हो, ठीक है? तो वो क्लाउड जो है ना वो आपका एक टाइम सेविंग एप्लीकेशन है कि भाई वो जो है ना आप काफ़ी टाइम सेव कर सकते हो लोगों को किसी भी चीज़ की एक्सेस देने के अंदर।
हम्म
तो ये तो एक जो है ना वो बेसिक चीज़ है जो कि लोग समझ सकेंगे कि भाई क्लाउड क्या कर क्या रहा है।
हम्म हम्म।
वो आपके जो है ना वो एक्सेस का जो है ना वो प्रॉब्लम सॉल्व कर रहा है, मेन एक्सेस का। फिर वो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल हो।
तो आपका कहने का जो मकसद है वो, हाँ जी, आपका कहने का जो मकसद है वो यही है कि ऐसा कोई सा भी डेटा हो हमारे पास या वेबसाइट्स होती हैं बड़ी बड़ी या कोई ईमेल सर्वर्स होते हैं, वो आप क्लाउड पर आपके सेव होते हैं और फिर आपको ज़रूरी नहीं है कि आपका लैपटॉप आपके पास हो और आप उसको एक्सेस कर सकें। आप दुनिया में कहीं भी जाएंगे, उस एप्लीकेशन को, उस डेटा को, हर चीज़ को एक्सेस कर सकते हैं।
बिल्कुल।
Is that correct sir?
बिल्कुल, एज़ लॉन्ग एज़ आपके पास एक्सेस होगी उसकी, आप किसी भी एक छोटे से डिवाइस से आप उनको एक्सेस कर सकते हो।
बिल्कुल
आप अपने आईफ़ोन से एक्सेस कर सकते हो, एंड्रॉइड से एक्सेस कर सकते हो, किसी भी चीज़ से एक्सेस कर सकते हो, ठीक है?
बिल्कुल बिल्कुल। तो वो प्रोफेशनल बनने के लिए कौन से रिसोर्सेज अवेलेबल हैं और कौन से कोर्सेज, ट्रेनिंग और सर्टिफिकेशंस की ज़रूरत होती है?
I think सबसे बेसिक कोर्स जो है ना वो इसका मैं तो लोगों को ये कहता हूँ कि AWS से जो है ना वो आप AWS associate का जो है ना कोर्स वहाँ से स्टार्ट करें। और फिर अगर देखें क्लाउड के भी जो है ना वो डिफरेंट किस्म के प्लेटफ़ॉर्म्स हैं। माइक्रोसॉफ्ट का अपना प्लेटफ़ॉर्म है जिसको एज़ure बोलते हैं और गूगल का अपना है और उसके बाद ओरेकल का अपना है और AWS का तो सबने नाम सुना ही है, अमेज़न का।
हम्म हम्म। जी बिल्कुल। हम्म
तो सबकी जो है ना वो सर्टिफ़िकेशंस डिफरेंट हैं। क्योंकि Microsoft is one of the main provider और one of the earlier ones, those are the Microsoft ने जो है ना वो इंट्रोड्यूस कराया था क्लाउड को। तो वहां से अगर सर्टिफिकेशन स्टार्ट करेंगे तो I think there will be a good start।
hmm
फिर आप जो है ना जहाँ पे जॉब करते हैं फिर उनसे पूछें कि भाई आप जो है ना वो क्लाउड पे अगर उनकी कंपनी क्लाउड पे ऑलरेडी है तो कौन से क्लाउड पे फिर वहाँ की सर्टिफिकेशन करना शुरू करें, मगर स्टार्ट जो है वो AWS से लें।
अच्छा, तो इसमें आप बताइए क्या ये कोर्सेज़ करने के लिए किसी डिग्री की ज़रूरत होती है? क्योंकि हमने देखा है कि क्योंकि मैं रिक्रूटिंग फील्ड से हूँ तो कम से कम 70-80% अमेरिकन्स ऐसे होते हैं जो जिनके पास डिग्री नहीं होती है और वो AWS और क्लाउड आर्किटेक्ट होते हैं। तो हमारी जो देसी कम्युनिटी है, क्या उनको भी डिग्री की ज़रूरत है या बगैर डिग्री के भी वो क्लाउड आर्किटेक्ट या क्लाउड डेवलपर एसोसिएट बन सकते हैं?
जी बिल्कुल, डिग्री के बगैर बन सकते हैं।
हम्म
Degree just like I said, ticket, degree is just a ticket to ride।
हम्म।
आपको ट्रेन में चढ़ने के लिए आपको टिकट चाहिए होती है, उसके बाद फिर आप जितना लंबा सफर करें वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। तो अगर आपके पास डिग्री नहीं है और आपको जो है ना उसका काम आता है, आपको इतनी प्रैक्टिस होती है, आजकल तो डिफरेंट किस्म के प्लेटफॉर्म्स जैसे अपवर्क हो गया और डिफरेंट किस्म के जो है ना वो प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं जिन पे आप अपने आप को मनवा सकते हो।
अच्छा।
आपने डिग्री तो आपने जो है ना इवन डिग्री भी कर ली, सर्टिफिकेशन भी कर ली, अगर नहीं भी है, अगर आपके पास कुछ वर्क एक्सपीरियंस है, किसी भी न किसी तरीके से आपके पास वर्क एक्सपीरियंस है, तो फिर जो है ना आप इजीली स्केल कर सकते हो। तो AWS में या जो है ना किसी भी टेक्नोलॉजिकल फील्ड में घुसने के लिए आपको डिग्री का होना इतना ज़रूरी नहीं है जितना आपका एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। और एक्सपीरियंस कैसे मिलेगा?
हम्म।
वो आप काम करोगे तो आपको मिलेगा, और आपके पास जॉब नहीं होगी तो आपको एक्सपीरियंस कैसे मिलेगा?
सही।
जैसे मैंने प्लेटफॉर्म्स बताए, आप अपवर्क पे जाओ और अपना जो है ना और 2-3 और प्लेटफॉर्म्स मौजूद हैं जिनके ऊपर आप जो है ना बिड कर सकते हो प्रोजेक्ट्स के ऊपर कि भाई मैं एक ये क्लाउड सेशन और क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर खड़ा कर सकता हूँ और मैं जो है ना उसके ऊपर मशीनें बना सकता हूँ, वर्क स्टेशंस बना सकता हूँ। कोई एक छोटा सा प्रोजेक्ट कर लो और वो आपके रेज्यूमे पे आ जाएगा और फिर उससे फिर जो है ना अपना अपना करियर बढ़ाते रहो।
हम्म। सही। और यही हमारा सवाल है, हमारे सामाईन जो हैं, स्पेशली जो फ्रेश ग्रेजुएट्स हैं, उनको बहुत ज़्यादा कंप्लेन्स होती हैं कि उनको जॉब्स आसानी से नहीं मिलती हैं और जब भी जहाँ पर भी जाते हैं लोग जो हैं उनसे एक्सपीरियंस मांगते हैं। तो क्या फ्रेश ग्रेजुएट जो हमारे हैं उन्हें बगैर एक्सपीरियंस के क्लाउड में जॉब मिल सकती है? क्या ये आसान चीज़ें हैं? अगर कोई वो सर्टिफिकेशन कर लें तो डायरेक्ट एंट्री उनकी हो सकती है?
देखिए, सर्टिफिकेशन तो एक चीज हो गई, वो डिग्री से करीब करीब हो जाती है। डिग्री हो गई, सर्टिफिकेशन हो गया, almost it's almost the same thing।
हम्म हम्म
आपके पास थोड़ा बहुत किक स्टार्ट या एक्सपीरियंस होना चाहिए, या तो आप अपनी during your 4 year degree और जो भी आप कर रहे हैं वहां पे आपने कोई ऐसा हैंड्स ऑन प्रोजेक्ट किया हो जो, क्योंकि एम्प्लॉयर्स देखते हैं कि भाई आपको काम कितना आता है, ठीक है।
हम्म।
वो अगर आपको 40-50 डॉलर 60 डॉलर घंटे के दे रहे हैं तो वो ये पूछते हैं कि आपको काम कितना आता है, वो ये नहीं पूछते कि आपके पास डिग्रियां कितनी है।
बिल्कुल।
तो फ्रेश ग्रेजुएट्स को मैं ये एडवाइस दूंगा कि जितने भी फ्रीलांसिंग प्लेटफॉर्म्स अवेलेबल हैं, One of the name I already mention is Upwork, और I am sure 2-3 और होंगे। वहां पे जाके अपने आप को मनवाएं, वहां पे जाके प्रोजेक्ट्स पिक करें, ठीक है, और वहां से प्रोजेक्ट्स पिक करें, हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस लें और अपने रेज्यूमे के ऊपर कि भाई हमने 2 महीने जो है ना वो ये प्रोजेक्ट किया, हमने उसकी जो है ना वो पूरा पूरा उसको आउटलाइन करें कि मैंने ये ना ये 10 चीजें की हुई हैं और इस कंपनी के लिए की हुई हैं, this was the problem and then this is how I solved it. तो that will take you far, वो फिर आपको जॉब दिलाएंगी।
सही। और हमने देखा है कि काफ़ी जो स्किल सेट हो गए हैं, जैसे मेन फ्रेम हो गया या दूसरे हो गए, वो बड़े आउटडेटेड से हो चुके हैं। और काफ़ी ऐसे प्रोफेशनल जिनका बिजनेस से और दूसरी फील्ड से ताल्लुक है, वो भी IT में आने का सोच रहे हैं। तो उन्हीं की तरफ से ये सवाल है कि बगैर एक्सपीरियंस और कंप्यूटर नॉलेज के, शर्त है कि उनकी अंग्रेजी बहुत अच्छी है, क्या हम इस प्रोफेशन में आ सकते हैं?
जी बिल्कुल आ सकते हैं। जैसे मैंने बोला कि थोड़ा सा अपना हाथ सीधा कर लें। देखिए पाकिस्तान में भी अगर दर्जी भी है, जो टेलर होता है वो भी आपको रखता है, बोलता है बेटा ये बताओ कि काम कितना आता है, तो वो बोलता है कि उस्ताद जी मैंने जो है ना वो मैं आपको अभी कमीज बना के दिखा देता हूँ।
<laughs> बहुत खूब कहा।
वो उसको कमीज बना के दिखा देता है, बोलता है बैठ जा। फिर वो ईद का टाइम आता है, वो हजारों रुपए बनाता है। सेम कॉन्सेप्ट IT में भी है, हर फील्ड में सेम कॉन्सेप्ट है। देखिए मैं एम्प्लॉयर हूँ, ठीक है, मैं अगर किसी को हायर करूंगा, मैं देखूंगा कि भाई मैं इसको पे तो कर रहा हूँ, रिटर्न में मुझे क्या मिल रहा है, मुझे इसकी डिग्री से तो कोई लेना देना है नहीं, इसकी डिग्री क्या करूंगा मैं, तावीज बना के पीऊंगा, राइट? तो मुझे क्या, मैं उससे ये बोलूंगा कि भाई ये बताओ कि तुम्हें काम कितना आता है। हाँ I understand कि तुम एंट्री लेवल का काम एटलीस्ट कुछ ना कुछ तो आता हो, और वो कुछ ना कुछ आना आपको कहाँ से मिलेगा? वो आपको रेगुलर मार्केट में जाना पड़ेगा, वो आपको फ्रीलांसिंग वेबसाइट्स पे जाना पड़ेगा और वहां से आपको कोई ना कोई हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा।
सही। बिल्कुल, आपका जो बिल्कुल, और आपका जो जवाब है वो ऐसे तमाम प्रोफेशनल्स के लिए है जो अपनी डिग्रीज पे मोस्टली फोकस होते हैं और जो मार्केट में हॉट स्किल सेट होते हैं, IT के हों या किसी भी फील्ड के हों, उस पर उनका फोकस बिल्कुल भी नहीं होता।
एक्सपीरियंस आ गया, आपको जॉब मिल जाएगी।
अपनी पूरी मेहनत डिग्री पे लगाते हैं और फिर जब वो मार्केट में आते हैं, ना उनके पास एक्सपीरियंस होता है, ना उन्हें हॉट स्किल सेट्स का पता होता है और ना उन्हें ये डायरेक्शन होती है कि उसको किस तरीके से परसू करना है। हमारे प्रोग्राम का मकसद ना सिर्फ आपको डायरेक्शन देना है बल्कि आपको एजुकेट भी करना है, ताकि ना सिर्फ आप अपना करियर सही तरीके से आगे बढ़ा सकें बल्कि अपने दोस्तों की और अपने फैमिली की भी हेल्प कर सकें। बहुत खूब कहा आपने। अरशद भाई, आपसे मेरा दूसरा सवाल था कि ये बताइए कि एज ए cloud architect या क्लाउड डेवलपर मार्केट में इस प्रोफेशन की सैलरीज वगैरह किस तरीके से डिफाइन होती हैं, और टॉप अगर आप 10 प्रोफेशंस के बारे में बताना चाहें तो कौन से टॉप 10 प्रोफेशन है इस वक्त मार्केट में?
देखें, salary depends on your work experience, number of experience dictate your salary, ठीक है। तो एंट्री लेवल की मैं आपको बता सकता हूँ, एंट्री लेवल में आपको I think cloud practitioner के एग्जाम पास करने के बाद आपको जो है ना वो लो 70-80,000 तक ऑफर हो जाते हैं। उसके बाद जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ता जाता है, तो senior some of the cloud architects that I have known, they touch close to 180, even $200,000 a year। वो इतना इतना टच करते हैं। And they even hourly rate, it goes all the way up to 130, 140 that I've seen the most experienced ones।
वाह!
तो उस लेवल पे पहुंचने के लिए आपको कम से कम 10-12 साल के एक्सपीरियंस की जरूरत होती है।
सही, सही।
तो ये रेंज मैं आपको बता सकता हूँ कि ये रेंज
और टॉप 10 IT professions आपके हिसाब से कौन से हैं इस वक़्त मार्केट में?
क्लाउड और उसके बाद I think अपना सिस्को के काफ़ी सारी आजकल जो है ना वो वॉइस ओवर आईपी और अपना दो जो मेरी फील्ड है।
हुँ, हुँ। सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट, जावा वगैरह ये सारी चीज़ें हैं।
हाँ, अगर आप इससे आउटसाइड जाना चाहते हैं तो जितने भी कोडर्स हैं जिनको प्रोग्रामिंग आती है, then sky is the limit।
hmm, hmm.
आप अपनी स्टार्टअप स्पिन अप कर सकते हो, क्योंकि हर चीज जो है ना वो it's programmatically connected। आप देखें, अब हम सारे लोग जो है ना वो फेस कर रहे हैं the biggest battle of our lifetime, which is COVID।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
अब आप देखें कोविड कैसे इंट्रोड्यूस हुआ।
हुँ, हुँ।
चाइना में वायरस है और यहाँ हम America में बैठे हुए हैं और हम भी सफर कर रहे हैं। तो इसकी रीजन ये है कि we all are connected। हर बंदा, एक इंसान, आप ये नहीं सोच सकते कि भाई मैं America में कैलिफोर्निया में बैठा हुआ हूँ और वो बंदा जो है ना वो हवाई में बैठा हुआ है और मैं टेक्सास में बैठा हुआ हूँ।
करेक्ट। हुँ, हुँ।
चाइना का वायरस कहाँ से यहाँ आ सकता है? वो इसलिए आ सकता है कि हम we are all internally, I mean, we are interconnected, it's global, ठीक है?
हुँ, हुँ।
तो because of globalism we all are connected। तो IT जो है ना, IT के अंदर ऐसी फील्ड्स आ जाती हैं जो कि बहुत बहुत बड़े बड़े मसले सॉल्व कर सकती हैं। अब one of the examples I give you is machine learning, ठीक है?
बिल्कुल।
मशीन लर्निंग एक ऐसी फील्ड है कि अगर आ गई मशीन लर्निंग के अंदर तो आप मिलियंस ऑफ डॉलर्स बना सकते हो, क्योंकि हर चीज जो है ना it's machine driven. आपका फोन है वो भी मशीन है, लैपटॉप जो है वो भी मशीन है।
सही।
तो उस मशीन को कमांड्स या उस मशीन से कोई अगर आपको काम करवाना है तो आपको उसकी जबान सीखनी पड़ेगी। मैं और आप उर्दू में बात कर रहे हैं, हम एक दूसरे की बात समझ पा रहे हैं क्योंकि मुझे उर्दू आती है, आपको भी उर्दू आती है, राइट?
सही। बिल्कुल सही बात।
कंप्यूटर एक ऐसा living being, I would say, not, I mean, it's somewhat a living being। आपको उसको बताना है कि भाई मुझे ये प्रोग्राम तुम्हारे ऊपर बनाना है, तो आपको उसको सर्टेन कमांड्स देनी पड़ेंगी।
हुँ, हुँ।
तो ये तो खाली एक कंप्यूटर हो गया। आप देखें फ्रिज जो हमारे पास है वो भी कनेक्टेड है, गाड़ियां कनेक्टेड हैं, बहुत सारी चीजें कनेक्टेड हैं, और जिसको जो है ना वो आईओटी बोलते हैं, इंटरनेट ऑफ थिंग्स।
सही। सही।
काफी सारी चीजें जो है ना वो कनेक्ट होती जा रही हैं, तो उसके लिए मशीन लर्निंग I think जो है ना वो फ्यूचर और जो है ना वो फ्यूचर में बहुत बहुत आगे जाएंगे उसके करियर।
It's a very बिल्कुल, बिल्कुल। बहुत बहुत अच्छा आपने एक्सप्लेन किया कि sky is the limit, all we need to do कि हमें ये चीज़ें लर्न करनी है और देखना है कि मार्केट में कौन-सी चीज़ें हॉट चल रही हैं।
आपने बताया कि आप बिजनेस भी करते हैं, तो अगर हमारे सबसे पहले तो अपने बिजनेस के बारे में थोड़ा बताइएगा, और अगर कोई हमारे सामईन और नाजरीन जो हैं, अगर कोई कोर्स करना चाह रहा हो या आपको कॉल करना चाह रहा हो या आपसे ट्रेनिंग लेना चाह रहा हो, तो क्या आप ये ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करते हैं? जैसे दूसरी इंडियन कंपनी तो ट्रेनिंग और प्लेसमेंट सारी चीज़ें प्रोवाइड करती हैं।
देखें, ट्रेनिंग तो मैं प्रोवाइड नहीं करता, मगर यह है कि प्लेसमेंट में हेल्प ज़रूर करता हूँ कि अगर आपके पास क्लाउड के अंदर कोई स्किल सेट है, even any kind of skill set you have in IT, specially infrastructure के अंदर, क्योंकि क्लाउड इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर आ जाता है, वहाँ पे मेरे कनेक्शन हैं और वहाँ पे जो है ना वो कुछ प्रोजेक्ट्स मैं कर रहा हूँ। तो अगर किसी को भी उसके अंदर हेल्प चाहिए to either expand their career और find an entry level opportunity, तो वो मुझे जो है ना वो कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरी कंपनी का नाम पैकेट सिस्टम्स है, PAKIT space systems.
सही है, बहुत खूब, बहुत खूब। ऐसे लोग जो कंप्लेन करते हैं कि उन्हें जॉब्स मार्केट में नहीं मिल रही है और उनके साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, ऐसे लोगों के लिए, ऐसे फ्रेश ग्रेजुएट्स के लिए, ऐसे आम लोगों के लिए आपके क्या फाइनल रिमार्क्स हैं?
देखिए, फाइनल रिमार्क्स तो ये है, सबसे पहले तो मुझे इमरान खान का जुमला याद आता है, घबराना नहीं है।
<laughs>
सबसे पहले तो आपने घबराना नहीं है। उसकी रीज़न ये है कि आप घबरा गए तो आप डूब गए। ये जो है ना दुनिया बहुत बड़ा समंदर है, जिसके अंदर ना आपको सर्वाइव करना है और आपने जो है ना वो नए नए डिफरेंट स्टाइल्स ऑफ स्विमिंग सीखने हैं, मतलब डिफरेंट डिफरेंट स्किल्स आपको सीखनी है। इवन अगर आप ग्रेजुएट भी हो गए तो फिर भी आपको जो है ना वो किताबें पढ़नी पड़ेंगी। किताब आपकी जो है ना वो बहुत ज़बरदस्त दोस्त होनी चाहिए कि आप कभी भी जो है ना वो किताब खोलें और सीखना शुरू कर दें। तो the desire to learn should never end. आप जो है ना you should continue, continue learning. तो मेरी ये एडवाइस है कि जिस फील्ड में भी आप ग्रेजुएट हो रहे हो, सबसे पहले तो जो है ना वो आप कोई ना कोई हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस उसमें पकड़ो, ठीक है? हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस पकड़ो और उसके ऊपर अपने आप को मार्केट करो, डिफरेंशिएट करो कि भाई एक ग्रेजुएट जो है ना एक अपने पीयर से, अपने जो एक ग्रेजुएट बंदा है उससे अपने आप को डिफरेंशिएट करो कि भाई ये बंदा फ्रेशली ग्रेजुएटेड है और मैं भी फ्रेशली ग्रेजुएटेड हूँ, मगर मेरे पास 6 या 8 महीने की इंटर्नशिप है, मेरे पास 6 या 8 महीने का जो है ना वो मैंने एक प्रोजेक्ट्स किए हुए हैं। तो फिर वहां से आपको जॉब भी आसानी से मिलेगी और आप अपना जो है ना वो करियर भी एक नेक्स्ट लेवल पे ले जाओगे।
सही, बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में आने का अरशद साहब। नाजरीन, आपने हमारा प्रोग्राम देखा, उम्मीद है आपको प्रोग्राम पसंद आया होगा। इस प्रोग्राम में जो अरशद साहब ने जो चीज़ें एक्सप्लेन की हैं, वो जो ट्रेनिंग के बारे में उनको बताया, उनके सारे हम लिंक्स जो हैं शेयर करेंगे अपने प्रोग्राम में। ऑल्सो ऐसे लोग जिनके पास डिग्रीज नहीं होती हैं, या जिनके पास डिग्रीज होती हैं, फ्रेश ग्रेजुएट्स होते हैं, वो हमेशा गवर्नमेंट को और अपनी किस्मत को कोसते हुए आते हैं। तो ऐसा उनके ये प्रोग्राम ऐसे ही लोगों के लिए हैं ताकि वो इस प्रोग्राम को देखें और इस प्रोग्राम से लर्न करें और ना सिर्फ, जैसा कि मैंने पहले कहा था, अपने फ्यूचर को बल्कि अपने फैमिलीज़ को, अपने दोस्तों को, सबको इस प्रोग्राम के बारे में भी बताएं कि वोकेशनल ट्रेनिंग ऐसी सिंपल कोर्सेज हैं कि 2-3 महीने की ट्रेनिंग में थोड़ा सा आपके पास एक्सपीरियंस भी हो जाता है। और यहाँ पर कई देसी IT companies मौजूद हैं जो ना सिर्फ आपको ट्रेनिंग प्रोवाइड करती हैं बल्कि आपकी प्लेसमेंट्स में भी हेल्प करती हैं। उनको भी आपको ज़रूर कांटेक्ट करना चाहिए और कुछ लोगों के कॉन्टैक्ट्स भी हम आपके साथ शेयर करेंगे। आपके सजेशंस और आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहेगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट प्रोग्राम में किसी नए प्रोफेशनल के साथ और नए प्रोफेशन के साथ फिर हाजिर होंगे। Thank you so much. God bless you and God bless United States of America. Thank you, Rajpur Saab, for coming into my show. Thank you so much.
I was.